हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में दोस्तों। तो यूपीएससी ने जारी कर दिया है अपना notification दोस्तों सीएससी के लिए 2023 एग्जामिनेशन के लिए, civil service examination 2023 का notification आउट हो चुका है दोस्तों। आपकी आशा करता हूँ आपकी जो तैयारी चल रही काफ़ी अच्छी चल रही होगी दोस्तों। तो आप जल्द से जल्द जाके अपना फॉर्म फिल कर दीजिएगा। तो इसमें आइए हम देखते हैं notification में क्या-क्या इस बार ज़रूरी बातें आई है। तो इस notification को एक फरवरी 2023 को यूपीएससी ने जारी कर दिया है दोस्तों, यानी कि आज ही की डेट को। और इसकी लास्ट डेट है, एप्लीकेशन फॉर्म की लास्ट डेट है आपकी 21 फरवरी 2023 6 पीएम तक ही इसका रहेगा दोस्तों, ठीक है। तो जल्द से जल्द जाइएगा और अपना फॉर्म फिल कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। अब देखते हैं इसमें इम्पोर्टेंट क्या-क्या चीज़ें दी गई है, ठीक है। इस बार पोस्ट भी काफ़ी अच्छी आई है, आप देख सकते हैं कि ठीक है कैसे अप्लाई करना है। तो आपको सबसे पहले यूपीएससी की वेबसाइट पे जाना है और इस बार अप्लाई करने का फॉर्म एक नया तरीका आ चुका है, यानी कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन ओटीआर। आपको सबसे पहले ओटीआर प्लेटफॉर्म पे जाना है, यूपीएससी की वेबसाइट पे दिया गया है लिंक उसकी। ओटीआर पे जाके अपनी प्रोफाइल को अ, सबसे पहले बनाना है और उसके बाद एक ओटीआर नंबर मिलेगा, उसके माध्यम से आप डायरेक्ट अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। यदि जिसका ओटीआर पहले से बन चुका है वो मॉडिफिकेशन भी कर सकता है प्रोफाइल को, ठीक है। सबसे पहले ओटीआर ही बनाना पड़ेगा तभी आप फॉर्म फिल कर सकते हो दोस्तों। इस बार नया सिस्टम जारी कर दिया यूपीएससी ने, ठीक है दोस्तों। आप मॉडिफाई भी कर सकते हो ओटीआर को और, और आप फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद last date for receipt of application दिया गया है। इसमें लास्ट डेट कब रहेगी, इक्कीस फरवरी 2023 तक रहेगा। कब तक, छः पी एम तक रहेगी, ठीक है दोस्तों। आप देख सकते हैं इसमें पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर, इस बार पेनल्टी लगेगी आपकी रॉन्ग आंसर पे, एक गलत आंसर देने पे आपको नेगेटिव मार्किंग होगी, ठीक है दोस्तों। Candidate should note that there will be penalty negative marking for wrong answer marked by a candidate in the objective type question paper, ठीक है दोस्तों। आप सभी को मालूम है यूपीएससी में कि नेगेटिव मार्किंग तो होती ही है, ठीक है। फिर इसमें आप देख सकते हैं दोस्तों किस टाइप से रहेगा पेपर का पैटर्न, उसी टाइप से है इस बार भी जिस टाइप से हर साल रहता है। और नेगेटिव मार्किंग तो हर साल होती है, इस बार भी आप यूपीएससी जो भी देता है सिविल सर्विस की तैयारी जो भी करता है उसको मालूम होता है कि कौन सी कौन सी पोस्ट होती है। तो सबसे टॉप पे तो अपनी आईएएस ही होती है, उसके बाद आईपीएस होती है और इंडियन फॉरेन सर्विस होती है, ये सभी टॉप लेवल की है।
पोस्ट होती है सेंट्रल लेवल में। और ये आपकी फिर ग्रुप ए ग्रुप बी की पोस्ट होती है, इतनी सारी पोस्ट होती है अब। और इस बार तो वैकेंसी काफ़ी अच्छी आई है, आप देख सकते हैं इस बार। The number of vacancy the to filled through the examination in expected to be approximately ग्यारह हज़ार सॉरी सॉरी ग्यारह सौ पाँच वैकेंसी आई है। ठीक है दोस्तों, और इसमें भी अलग अलग कैटेगरी के लिए है। ठीक है, which include thirty seven vacancy reserve for person with benchmark disability category के लिए है। ठीक है, इस टाइप से आप notification डिटेल में पढ़ लीजिएगा, बाकी मैं मेन मेन चीज़ ही बता रहा हूँ आपको क्या क्या है इसमें। ठीक है, और किस टाइप से आपको फॉर्म फिल करना है। फॉर्म फिल के लिए करने के लिए यूपीएससी की वेबसाइट पे जाना है, ओटीआर प्रोफाइल बनाना है, और जिसने ऑलरेडी ओटीआर प्रोफाइल बना लिया है या उसमें आप कोई एडिट करते हो या मॉडिफाई कर सकते हो वो भी कर सकते हो। उसके बाद फिर आपका फॉर्म फिल हो जाएगा। आप ये देख सकते हैं इसमें पूरा क्लासिफिकेशन दिया गया है, पोस्ट वाइज किस किस फंक्शनल क्लासिफिकेशन दिया है, कैटेगरी फॉर which identified किया गया है इसमें। इस टाइप से notification काफ़ी लंबा है, जारी कर दिया गया है, आप देख सकते हैं इसमें। और जो सिविल सर्विस की प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम रहेगी, प्री प्री के जो एग्ज़ाम होते हैं उसके सेंटर्स आपके स्टेट वाइज दिया रहता है इसमें, आप आप देख सकते हैं इसमें। और ये मेंस एग्ज़ाम के लिए सेंटर दिया गया है, हर स्टेट में वन मेंस एग्ज़ाम के लिए एक सेंटर दिया जाता है, ये देख सकते हैं आप। ठीक है दोस्तों, और आपको तो मालूम है इसका सिलेबस क्या क्या रहता है, आप सभी को मालूम होता है काफ़ी, क्योंकि जो यूपीएससी की तैयारी होता है करता है उसको सब चीज़ें मैक्सिमम चीज़ें मालूम रहता है। कुछ कुछ ही जो नए फील्ड में आते हैं उन्हीं के लिए ये वीडियो फ़ायदेमंद है दोस्तों। और आप देख सकते हैं इसमें कि आ, सभी कैटेगरी वाइज अटेम्प्ट्स रहते हैं कि कौन से इसके नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स इसमें दिया गया है already. Every candidate appearing at examination who is the otherwise eligible eligible shall be permitted six attempt at the C S C. General category six attempt होते हैं, और जो अदर कैटेगरी होती है ये जैसे कि एस टी एस सी इनके लिए अनलिमिटेड रहता है, और ओ बी सी के लिए नाइन अटेम्प्ट रहता है। ठीक है दोस्तों, इस टाइप से आप सभी को देख सकते हैं।
इसमें जो नोट दिया गया इसको अच्छे से पढ़िएगा आप। An attempts at a preliminary examination shall be deemed to be an attempt at the civil service examination. इस टाइप से नोट थर्ड भी दिया है, इसको आप अच्छे से पढ़िएगा। ठीक है दोस्तों, इस टाइप से आप फॉर्म भर सकते हैं। वैसे ये notification काफ़ी लंबा दिया है। तो धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप कैसे अप्लाई करना है इसमें ऑलरेडी दिया गया है। यूपीएससी की वेबसाइट पे जाइएगा आप, उसमें ओटीआर जो प्लेटफॉर्म रहता है उस पर आप पहले अपनी ओटीआर प्रोफाइल बनाइएगा, उसके बाद आप फॉर्म फिल कीजिएगा। इसी टाइप से आईएफएस जो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के लिए भी notification जारी हुआ है, इसी टाइप से उसमें भी अलग पोस्ट है, तो उसको भी आप देख सकते हैं दोस्तों और अपना फॉर्म फिल करके अपनी तैयारी की ओर आगे बढ़ सकते हैं दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फीम पर notification जारी हो चुका है और जल्द से जल्द अपना फॉर्म भर दीजिए और तैयारी करना चालू कर दीजिएगा। धन्यवाद।